I get a vibe कि वो unsure हैं अपनी feelings को लेकर एक side वो सोचते हैं कि वो आपके पास आए और दूसरी side वो सोचते हैं कि जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दिया जाए Viewer आप अपने person को visualize करिए और मैं आपके और आपके person click art spread करता हूँ कर दो अपने आपके अपने आपके आपके और आपके और से चाहिए कि आपके जाए आपके जागता है connection खतम होता हुआ दिखाई दे रहा है physically सब खतम हो चुका है लेकिन I feel कि आपका connection पूरी तरह से खतम नहीं हुआ है आप दोनों के दिल अभी भी एक दूसरे से मिले हुए है ये connection कही ना कही आप दोनों के दिलों में जिन्दा है I feel कि आप दोनों के बीच बहुत सारी बाते चीजे ऐसी हैं जो आपके connection में problem create कर रही है लेकिन उसको address नहीं किया गया आप दोनों ने ही अपनी feelings, अपने concerns खुल कर एक दूसरे को express नहीं करे और सारे राज आपके दिलों में ही दबके रह गए और शायद इसी वज़ा से आप दोनों के बीच separation आ गया है I see कि आपके person को ऐसा लग रहा है कि वो आपके उपर pressure डाल रहे थे इस connection में इसलिए उन्होंने आपको break देना चाहा क्योंकि आपके बीच काफी miss communications थे इसलिए वो आपको समझ नहीं पाए आपने अपना best दिया इस connection में आप बहुत excited और energetic रहते थे इस connection को लेकर लेकिन आपको ऐसा लगता था कि आपका person उतना कुछ नहीं है आपके साथ या वो उतने efforts नहीं कर रहे जितने उनको करने चाहिए All in all आपके connection में improvement के लिए एक honest communication का होना बहत जोरी है जिसमें आप अपनी feelings, concerns express कर पाओ और आपका person अपने है I feel कि आप दोनों ही multi-dimensional हो आप दोनों में एक जैसी qualities है और इसलिए आप दोनों एक दूसरे की company काफी enjoy किया करते थे आपको लगता था कि आप दोनों एक दूसरे के लिए perfect हो और एक great team हो I get a vibe कि फिलाल आपके person के साथ काफी घटना ऐसी घट रही है जो उने stress दे रही है आपका person इन सबसे अखेले और successfully deal कर रहा है उनको ऐसा लग रहा है कि वो अंधेरे से घिल चुके हैं उनकी जिन्दगी काफी दुख बरी हो गई है और उनके अंदर एक spiritual energy आ गई है उन्होंने अपना सब कुछ भगवान पर छोड़ दिया है It feels की वो चाहते हैं कि universe उन्हें कुछ इशारा दे या समझाए कि उन्हें आगे क्या करना चाहिए आपका person काफी अकेला पन महसूस कर रहा है आप दोनों ही isolated feel कर रहे हो अपने अपने level पर और इतना struggle से गुजरने के बावजूद भी आपका person आपके बारे में सोचता है उन्हें आपकी याद आती है और वो सोचते हैं कि आपसे मुलाकात हो I feel कि आपके person को ये realize हो रहा है कि उन्होंने इस connection में कहां-कहां गलती की इस connection में problems के लिए वो खुद को ही blame कर रहे है उनको लगता है कि आपने उनको बहुत समझा बहुत space दी, बहुत time दिया लेकिन वो समझ नहीं पाए वो आपकी feelings को समझने में असमर्थ रहे और कुछ situations ऐसी रही होंगी जिसमें आप दोनों को बोलना चाहिए था लेकिन आप बोले नहीं I believe कि आपका connection soul connection जैसा है क्योंकि आप दोनों ही इतने दूर होने के बावजूद भी एक दूसरे के बारे में सोच रहे हो, एक दूसरे के फिकर कर रहे हो It feels कि आपके person ने आपको अपको अपनी past stories बताई थी या कुछ ऐसी situations का जिकर किया था जो ने परशान कर रही थी लेकिन तब आप दोनों के बीच चीजे ठीक ना होने की वज़ा से आप उन्हें खुल कर support नहीं कर पाए फिलाल आपका person इन सबसे काफी तूट चुका है उनके उपर बहुत stress और pressure है बहार से वो भले ही दिखाने की कोशिश कर रहे हो कि वो इससे successfully deal कर रहे हैं लेकिन अंदर ही अंदर उनको आपकी कमी खलती है जिस वज़ा से उनका confidence तूट चाता है Deep down I can sense कि आपके person को दूसरे लोगों के पीछे भागना नहीं आता या वो किसी के पीछे भागना पसंद नहीं करते हैं और इस वज़ा से उनके कई connections खराब भी होए हैं क्योंकि वो अपनी गलती accept नहीं कर पाते या दूसरों के सामने accept नहीं कर पाते बट अब उनको ऐसा लग रहा है कि उनने अपनी गलतीयं accept करनी चाहिए और आप से अपनी माफी मांगनी चाहिए Back of the mind I see कि आपका person कई बार efforts करने की कोशिश करता है कि इस connection को improve किया जाए लेकिन उनको past याद आ जाता है या उनके दिमाग में कुछ ऐसे हाथ से या कुछ ऐसी चीज़े strike कर जाती है जो उने आगे बढ़ने से रोक देती है It feels वो बार बार अपने past को अपने future से connect करने की कोशिश करते है और यही reason है जो वो आज तक आप से माफी मांगने नहीं आए I feel कि आपको थोड़ा patience रखना होगा और अपने person को time देना होगा क्योंकि आपका person भी सही वक्त का इंतजार कर रहा है मैं cards को clarify करता हूँ तब तक आप proper energy exchange के लिए इस reading को like कर दे और paid reading के आप मुझे ओपर दिख रहे WhatsApp नमबर पर अप्रोच कर सकते हैं I see आपका person खुद में खो के रहे गया है वो अकसर खुद से बाते करते हैं बट उनको इस connection की पूरी-पूरी खबर है उनको परवा है कि ये connection जो उनके लिए बेहत important है वो खराब हो रहा है और वो कुछ नहीं कर रहे इसको बचाने के लिए I get a vibe कि वो unsure है अपनी feelings को लेकर एक साइड वो सोचते हैं कि वो आपके पास आए और दूसरी साइड वो सोचते हैं कि जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दिया जाए But one thing for sure कि वो आपके लिए honest feelings रखते हैं आपके connection में सबसे interesting बात ये है कि आपके person को सब कुछ पता है कि उन्होंने आपको hurt किया है और उन्हें आपसे माफी मांगनी चाहिए लेकिन उनको फिर भी कभी कभी surety नहीं आ पाती But I believe कि उन्हें धीरे-धीरे realize हो रहा है कि वो इस connection से आखरकार क्या चाहते हैं और इसलिए I feel कि आने वाले कुछ दिनों में वो step लेंगे इस connection को revive करने के लिए I get a vibe कि आप दोनों ने past में बहुत सारी चीज़ें ऐसी की हैं जिनका आप दोनों को बहुत पश्तावा है और वो अकसर आपके connection के बीच में आती हैं आप दोनों ये सोचते हो कि वो सब चीज़ें जो आपने past में की हैं वो future में ना हो और ना ही ये connection उस वज़ा से खराब हो आपके person को feelings reciprocate करने में भी दिक्कत थी उनको समझ नहीं आता था कि वो efforts को कैसे reciprocate करें लेकिन अब वो ये समझ पा रहे हैं कि कैसे किसी को unconditionally प्यार किया जाता है और कैसे efforts invest किये जाते हैं It feels कि उन्होंने पूरा-पूरा मन बना लिया है कि वो इस connection में अपना 100% देंगे I feel आपके person के साथ past में किसी ने abuse किया था उनकी feelings की respect नहीं की गई थी और उनको बहुत hurt किया गया था जिस वज़ा से वो आपके सामने खुलने से डरते थे क्योंकि वो नहीं चाते थे कि जो चीजे उनके साथ past में हुई है वो दुबारा हो और इसलिए वो आपसे distance बनाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन उनको खुद भी पता नहीं चला कि कब वो आप पर विश्वास करने लगे कब वो आपको चाहने लगे और अब वो चाहते हैं कि आपको future का एक हिस्सा बनाया जाए I also feel कि आप भी अंदर ही अंदर ये चाहते हो कि ये connection improve हो भले आपको कितना ही hurt किया हो आपके person लेकिन आप जानते हो कि उनके इरादे नहीं थे आपको दुख पहुचाने के I feel कि एक honest माफी से आपका connection बिल्कुल ठीक हो जाएगा जो कि I believe आपका person आपसे जरूर मांगने आएगा अब दोनों का character काफी develop हुआ है अब दोनों पहले से कई कुना जादा mature हो गए हो और इसीलिए आप दोनों को लगता है कि आप एक connection जाद अच्छे तरीके से deal कर सकते हो आप शुरुआत से ही अपने person के साथ honest रहे हो लेगिन आपका person नहीं रहा It feels कि आपके अंदर हमेशा से ही इस connection को लेकर एक अलग चमक थी जो आपके person में missing रहती थी बट अब आपके person को realize हो रहा है कि ये connection उनके लिए कितना special है आप उनके लिए कितने special और important हो अब वो चाहते हैं कि वो आपको importance दे आपको special feel करवाएं और वो सब चीजे करें जो आप deserve करते हो I feel कि आपका person एक healthy relationship चाहता है और उनके हिसाब से आप already बहुत intelligent और mature हो इसलिए जो कुछ बदलाव करने की जुरत है वो उनको है उनको लगता है कि वो आपके level पर नहीं है या वो आप जैसी qualities नहीं रखते लेकिन वो आपको बहुत पसंद करते हैं I strongly believe कि जो सपने आपने अपने person के साथ देखे थे future spent करना, trips पर जाना, lifetime तक साथ रहना वो जल्द पूरे होने वाले हैं मैं universe has your back की मदद से universe से आपको ले advice पूछोंगा देखते हैं universe आपको आज क्या advice करना चाह रहा है There is nothing sexier than my authentic truth Universe आपको याद दिलाना चाहता है कि आपको खुद की soul को अपनी outer और inner beauty को appreciate करना चाहिए आपका सच ही है जो कि आपको बाक्यों से अलग बनाता है आपका सच ही इस दुनिया में रोशनी लाने का काम करता है लेकिन कई बार हम ये भूल जाते है आपको अपने सच को अपने अंदर दबाने के बज़ाए उसे बाहर रखना चाहिए ताकि वो और bright करी के से shine करे होने जा रहा है बड़ा फैसला उनकी तरफ से कौन सी खुशी मिलने वाली है जाने स्क्रीन पर शो हो रही अगली टार्ल रीडिंग में पेट परसनल रीडिंग ले आप मुझे वाट्सेप पर अप्रोच कर सकते हैं मैं मिलता हूँ आपसे दुबार अगली टार्ल रीडिंग में तिल देन, ब्लेस्यू